बाइकॉट चाइनीज प्रोडक्ट ये सही है कि गलत है कुछ चार-पाइच लोगों का मुझे इस पर उपिनियन चाहिए बाइकॉट चाइना सही है कि गलत है देखिए सिधानतों के साब से तो गलत है जो इंटरनेशनल ट्रेड में और जो एडम स्मित कहते हैं आप लोगों उसके बाद से मुझे नहीं लग रहा कि उन्होंने कोई वीडियो बनाया है चाइना मतलब जो देश भक्त लोग है उन्होंने उनको अतना ट्रोल किया कि वह आयम का यह बनाई यह बंदा और बहुत नॉलिजबल है फैनेंस में बहुत अगली पकड़ है मतलब मैंने बहुत सारी चीज़ें उनसे भी सीखी है उन्होंने उसके बाद से वीडियो नहीं बनाया एक दो लाइब सेशन जरूर लिये थे मुझे नहीं लग रहा बनाया था तो मैं आपको बस पाच मिनिट में यह क्योंकि इंटरनेशनल ट्रेड हम लोग टॉपिक पढ़ ले तो अगले ट बाइकाउट चाइना नहीं करना चाहिए मैं खुद कोसिस करता हूं कि मैं मैक्सिमम से मैक्सिमम और सिर्ल लेकिन देखी यह बाइकाउट चाइना की बात नहीं है मैं यह कोसिस करता हूं जब भी मैं जब मैं बिक बजार जाता था घर का समान करीदने के लिए या किसी तो मैं कोसिज ये करता हूँ कि अगर किसी भी प्रोड़क्त का इंडियन सब्सिटूट अफलेबल है तो मैं वो जरूर लूँगा सुरुवात हमें करनी चाहिए अपने घर की ग्रोसरी से हम लोग साबून तेल मंजन कॉस्मेटिक की चीजे टूथपेस्ट ये सब सारी की सारी चीजे तो खरीते हैं कोलगेट से प्रॉक्टेंड गेंबल से हुल से क्योंकि हमें पता ही नहीं है हमें यह नहीं पता कि लक्स इ इंडिन कंपनी नहीं है बहुत लोगों को पता होगा लेकिन बहुत सारों को नहीं पता है तो सुरुवात करिए जो हमारे पास सब्सिट्यूट अवलेबल है हम अननेसेसरी बहुत बड़े प्रॉड़क्ट में ना कूदें कि हम अपने घर का टीवी निकाल के फेक दिया एमाई का और वन प्लस का फोन तोड़ दिया नहीं मैं देख रहा था इस तरने के वीडियो आ रहे थे लोग मुर्कता कर रहे थे और बहुत सारे किसी ने अपने लैप्टॉप तोड़ डाला किसी ने कुछ कर दिया तो यह सब सारी चीज़े अभी करने की ज़रुत नहीं स सुरवार्त यहां से कर सकते हैं कि हमारे पास वो प्रड़क्ट जो अच्छे खासे हैं पतंजली बहुत अच्छे बनाती है डावर बहुत अच्छे बनाती है और गोद्रिश कंजूमर प्रड़क्स बहुत अच्छे बनाती है उसके प्रड़क्ट नो डाउट एक्ट्वेल Procter & Gamble, Nestle इन सब के टककर के हैं तो हमें पहले जो अपनी Indian company जो product बना रही है और उनके product लगभग उनके बराबर के ही हैं तो हमें उनको consume करना चाहिए हम लोग करते क्या है कि हम लोग जो maximum पैसा जो होता है एक household का वो उसकी grocery में जाता है electronic item तो साल दो साल तीन साल पांच साल में एक बार कभी करीदता है लेकिन इस तरह की चीज़े हम लोग रोज खरीदते हैं तो हमें सुरवात वहां से करनी चाहिए कि जो product हमारे देश में असानी से available है बन सकता है हमें खाली चाइना से कोई बैर नहीं है हमें किसी कंट्री से कोई बैर नहीं है international globalization है हमें सभी countryों को साथ रहना है हमारा main concern है कि हमें अपने देश से प्यार है और हमें देश को आगे बढ़ाना है हमें अपनी country को अपनी economy को मजबूत करना है तो उसका तरीका क्या है कि आप सबसे पहले जो day to day रोजमर्रा की जिंदकी में अस्तेमाल होने वाली जो वस्तुएं हैं grocery items हैं जो FMCG products हैं जो हमारे कपडे हैं, जूते हैं wrist watch हैं जो कि इंडिया में बहुत अच्छी अभलेबल हैं उनको पहले इंडियन प्रोड़क्स को खरीदें और हम यह at least identify कर लें पहले कि कौन सी कंपनिया इद्विदेशी है कौर सी देश की हमारा है जो students हैं उनको अपने घर के लोगों को पहले educate करना चाहिए हमारे घर में मम्मी को नहीं पता होता है कि यह जो Procter & Campbell है या H.U.L. है वो इंडियन कंपनी नहीं है या यह जो product आता है यह Lux है यह H.U.L. का product है और हिंडुस्तान उनिलिवर इंडिया की कंपनी नहीं है वो बिटेन की कंपनी है मम्मी को नहीं पता है तो पहले तो हमें घरवान लोगों को पताना चाहिए कि इससे अच्छे product यहाँ पर अबलेबल है पतंजली बना रहा है डाबर बना रहा है गोदरिज बना रहा है अपना RSPL बना रहा है इनके product उससे सस्ते भी है और quality wise equal भी है तो हमें पहले उनको इस्तेमाल करना चाहिए और फिर दीरे जब हमारे expertise होती जाए जैसे जैसे हमारे economy of scale बड़ेगा हमारे खुद के home made products की demand बढ़ेगी फिर हम उनकी quality को और improve कर पाएंगे हम उनकी quality को import oriented quality बना पाएंगे या उनकी quality को ऐसा बना पाएंगे जो ताकि हम उनके products को import भी कर पाएं वो तब ही संभा हो है जब उनकी demand बहुत आएगी उनको profit मिलेगा तो पहले हमें अपने products की demand बढ़ानी पढ़ेगी जब हमारे products की demand आएगी तो उनके पास पैसा आएगा companyों के पास तो नए-ने research करेंगे और product को ऐसा बनाएंगे कि वो export quality का product बने जब वो export quality का product बनेगा तो वो विदेशों में बेचेंगे जब विदेश में बैचेंगे तो विदेशी मुद्रा मिलेगी जब विदेशी मुद्रा मिलेगी तो वो further expansion करेंगे जैसे कि विप्रो एक FMCG company थी डाल्डा का नाम सुना है अपने है येस सर्व संतूर का नाम सुना है संतूर साबून बहुत बढिया साबून ऊनुता है जी सónल को लगाने के बाद तुचा से अमर का पता नी चलता वह सारे बनाती है संतूर हो गया बढ़ेप्रोगया यह सारे सारे साड़ेप्रो में एकशारे इसी बहुत सारी कमप्नіया है जो आपको इक् friction consumers की ड्पी Y गये और IT Services में आये और उन्हें अच्छा काम किया कि वो इंडिया की Top IT Company बन गई Infosys, Wipro, TCS Top IT Company आये हैं SCL और उसके बाद उन्हें बहुत पैसा कामाया देश के लिए और उनके जो चेर्मेन और MD हैं अजीम प्रेम जी उनको तो और उनके उनके साथ वालिस साहब को पाकिस्तान की तरफ से ओफर हो रहा था कि आप आईए हमारे हाँ जब देश का बटवारा हुआ था तो उनको आफर मिला था कि हम आपको अपना Cabinet Minister बना देंगे तब भी वो हिंदुस्तान चोड़के नहीं गए इतने बड़े देश भक्त देश प्रेमी हैं वो और उन्होंने अपना बहुत पैसा हिंदुस्तान की development के लिए दान किया charity करी तो अजीम प्रेम जी साब बहुत बड़े philanthropist हैं वो टॉप इंडियन मतलब टॉप रिचस की list में भी रह चुके हैं बाकी वो बहुत जागा charity कर देते हैं तो नीचे आ जाते हैं इस तरह से जब कंपनिया दीरे दीरे grow करती है और उनके product के demand आती उनके पास पैसा आता है त जी थी उनकेश की बड़े दो और शोचा में गूतों दूक्सान करने है व्हेंन में जाखी हो息, ďक महीनadors है नहीं भी जाएंगे, यह आप नुचसान करनें अपना, क्योंकि हम अगार तो इससे उल्टा देश का ही नुकसान होने वाला है, हमारी एकॉनमी खराब होगी, हमारी पैसा और बरबाद होगा, तो हमें अभी क्या करना चाहिए, जो cheap and best है, value for money है, उसको खरीदना चाहिए, वो चाहिना को कहीं का हो, इससे फरक नहीं पड़ता है, और हमें कोसिस करनी चाहिए, कि जो product Indian है, जो Indian कंपनिया बनाती है, अब जो Indian कंपनिया नहीं बनाती है, वो product हम किसी भी देश का खरीज सक करते हैं, क्योंकि उस पर हमारी expertise नहीं है, अभी हमारे यहां बनता नहीं है, और जो चीज हमारे बनती है, वो चीज हम अपने देश के ही खरीदेंगे, बाइक, कार, साबुन, तेल, मंजन, यह सब सारे item, grocery के item, कपड़े, यह सब सारी की चीज़े हम अपने देश की कंपनि purchase करने लगेंगे, यह सही तरीका है, अब best strategy है, clear, किसी को doubt, किसी का कोई cross question हो तो बताई, यह सर, example भी है सर, इसमें, जैसे सर, एक electronic की company, मीवी, वो पर सर, पहले बाहर काम करती थी, मतलब, अब इंडिया में आकर, वो made in India, speakers, headphones, वो सा पना रही है, मतलब, यह सही तरीका है, यह सर, अब हम लोग क्या करते है, साबून, तेल, मंजन, कपड़े, मतलब, अपना 80% पैसा तो देही देते हैं, विदेशी company को, उसके बाद करते हैं, हम चाइना वर प्रड़क बाइकार्ट करेंगे, क्या खाक बाइकार्ट करेंगे, आपने सारा पैसा तो अपना खर्ची कर दिया, विदेशी company को अल्ड़ेटी दे दिया है, अब आप क्या बाइकार्ट करोगे, आपके पास कुछ बचाई नहीं बाइकार्ट करने के लिए, तो आप जो 80% पैसा खर्च कर रहे हो, विदेशी company को दे रहे हो, वो आप अपल देश को दो, अब देश का साबून, इ देश की चीज़े इस्तेमाल करो, देश के खाने पीने की चीज़े इस्तेमाल करो, फिर उसके बाद जो जब देश में पैसा आएगा, तो देश की companyya भी आपको अच्छा return बना के देंगी, और अच्छे product बना के देंगी, और किसी का कोई question मेरे क्याल से, यह, यह question अब हमे और कोसिस करिए कि जिसे कोकागोला है, पेपसी है, यह सब चीज़े अवाइट करें, जैसे लेज है, अब वो पता है, इसके बारे में, वो चिप्स है, पोटेटो चिप बेच रहे हैं, आप उसका rate उठा के देखोगे, तो मानलों उन्होंने 20-30 रुपे का पैकेट देते ह तो उस हिसाब से मैंने एक बार कैलकुलेट कर रहा था, तो उसका rate आ रहा था, दो-तीन हजार रुपे पर केजी, अंकल चिप्स यह सब जो बड़े पैकेट आते हैं, उनका rate आ रहा था, हमारे यह ड्राइफ रूट चर, बदाम, पिस्ता, काजू, अक्रोड, यह हजार एक Pepsi देना, एक Coke देना, पचास रुपए को देना, सो रुपए अमेरिका को दे के चलिया है, यहाँ पर नहीं बाइकाट चाइना कर रहा है, यह चाइना से कोई मतलब नहीं है, हमारा पैसा देश में रहना चाहिए, देश की कंपनी के पास जाना चाहिए, पारले के करके, इस पॉइंट अफ यू से देखा है कभी, जो मैंने अभी आपको बताया, नो सर कभी नहीं देखा, कभी एक बार रेट काल्कुलेट करिए गा जरा पचास रुपए ला पैकेट है, उसको खरीदेगा, यह चार पार रेट होता है, वो कितने का एक केजी कितने का पड साहिए, कोई खरीद रहा हो आपके साथ है, तो उसको कहीं नहीं हिंडन वाला सब्स्रीट लो, आप सोब करीदने का लक्स मद करीदे, संतूर करीदिये, आप सर्फ या उस तरह के जो प्रड़क्ट है उसकी जगे, जो इंडन कंपनियां बनाती है, उनके प्रड़क करीदि यह सब Indian company है, Рanbex की है, Sir, but there is a difference, कुछ दवायों का raw material सिफ चाहिना में ही मिलता है, वो मझबूरी है, तो वो कुछ कोई कर नहीं सकते है, अभी तो सिफिलाल वो चरना हिं पड़ेगा, API में वाह से तो अब फूट नहीं मंगाना ही पड़ेगा, तो वो मझबूरी है, तो क तो आपका ब्रेंबाउस करने की कोशिश तो कर रहा हूं अगर अपने लोकल पूडर्स की बात करें से सब कॉलिटी से जितनी मिच्छी सार यह लिए कि पोजिशनिंग नहीं कर पाते सा हमें लगता सा हमारे हां मार्केटिंग की से रिजर्ट की चोड़ो और इंग मेनेजमेंट यह बहुत बड़ी कमी है सुबह मैं आप का अन से करता हूं देखिए एच्वेल प्रॉक्ट अन गैंबल प्रॉक्ट अन गैंबल पता है तो हम उनको मार्केटिंग पोजिशनिंग नहीं करनी है हमें अपने दिमाग में पोजिशनिंग करनी है हमें अपने दोस्त को अपने घरवालों को बताना है कि यार ये टीवी देखना छोड़ो ये मादोई दिक्षित को पैसे दिये हैं अमिताब बच्चन को पैसे दिये हैं इन्होंने ये माहन दोनी जो है वो पैसे लेके कोका कोला पी रहे हैं इनको छोड़ो आप अपने देश के साथ जाओ आपको अपने देश के प्रड़क्त खरीदने है सिंपल सी बात है और इसके बाद जब उनके पास पैसा आ जाएगा परियाप मात्रा में तो वो पोसीशनिंग और टागेट रिंग में भी कर लेंगे वो उसे बहुत पैसा लगता से बहुत बबड़ी टीम होती है इनके पास बहुत बहुत इंटरनाशनल एक्स्पोजर है बहुत बड़ी टीम है तो इसकी वजए से वो ऐसा कर पाते हैं हम ल से गलत कर रहे, गलत डिरेक्शन में आप जा रहो, Apple के प्रोड़क्ट मैं खुद लेने की सोच रहा हूँ, Apple MacBook Pro लेने की मैं सोच रहा हूँ, लेकिन उसका मतलब यह नहीं है, क्योंकि Apple के बराबर का कोई प्रोड़क्ट हमारे कंट्री में अभी अवलेबल नहीं है, जिस दिन हमारे पास Apple के टक्कर का प्रोड़क्ट अवलेबल हो जाएगा, या उससे 19-20 भी हो जाएगा, तो हम नहीं खरीदेंगे Apple का प्रोड़क्ट, समझ ने आप, तो हम उस समय Apple का प्रोड़क्ट महीं खरीगे, जब तक अवलेबल नहीं है, तो आप खरीज सकते हैं, आप को खरीदना चाहिए है, क्यों क्योंकि आपको अपने quality को पढ़ाना है, मुझे अपनी class की quality को पढ़ाना है, मुझे अपनी work efficiency को पढ़ाना है, मुझे पता है Apple का product से बहुत अँटेबल होते हैं, अच्छा प्रड़क्ट है कोई भी लैप्टॉप अफरीद हो या तो अमेरिका का होगा या तो चाइना का होगा अर्ड़वेर तो वो तो आपको यूजिली कुछ पॉंपोनेंट्स हाना कही होते है तो सर कुछ कर भी लिए हम अभी कुछ नहीं कर सकते हैं तो हमें अभी तो है अपने लिए हाँ जब हमारी कंपनिया भी वो बनाने लगेंगी और उस उसके एक्यूवेलेंट या उन्निस बीस प्रड़क्ट आ जाएंगे तो हमें नहीं लेना यहीं तो मैं उतनी देर से समझाने की कोशिस कर रहा हूं कि हमें उन प्रड़क्ट का बाइकॉट नहीं क यू सर्ड़क्ट कर दो